भाई अगर आप एक कंप्यूटर स्टूडेंट हो, कंप्यूटर टीचर हो या कंप्यूटर ऑपरेटर हो, आप जो कोई भी हो, आप कंप्यूटर में कुछ ना कुछ नया सीखने की ज़रूर सोच रहे होंगे। तो ऐसे में आपको नया कुछ सीखने के लिए नए सॉफ्टवेयर्स की भी ज़रूरत पड़ती होगी। तो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में ऐसे कुछ सॉफ्टवेयर्स जो बिल्कुल फ्री है और जिससे आप कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखोगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो कि भाई कौन से ऐसे सॉफ्टवेयर है जो फ्री में आप डाउनलोड करके सीख सकते हैं, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। मैं सतीश, कंप्लीट टेक्नोलॉजी चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। चलिए शुरू करते हैं ये सॉफ्टवेयर का इंफॉर्मेशन का वीडियो। अब सबसे पहले सॉफ्टवेयर का नाम बताने से पहले मैं इसका इस्तेमाल बता देता हूँ। क्या होता है कि आजकल वीडियो का ज़माना है, हर कोई वीडियो कंटेंट बनाता है। तो जब वीडियो कंटेंट आप बनाते हैं, आप जब आपके मोबाइल से एच डी Videos रिकॉर्ड कर लेते हैं या फिर आप कैमरा से रिकॉर्ड कर लेते हो जहाँ पे आपके पास फोर के क्वालिटी की Videos रहते हैं, तो उस टाइम पे उस वीडियो की साइज़ बहुत ही बड़ी होती है और अगर आपको कहीं पे स्टोर करने हैं तो वो बहुत ज़्यादा स्पेस ऑक्यूपाई करते हैं। तो ऐसे में आप चाहते हैं कि उन वीडियो की साइज़ आप कॉम्प्रेस करें और without losing its quality. Again quality आपको लूज़ नहीं करनी है, लेकिन वीडियो की साइज़ कॉम्प्रेस हो, तो इसके लिए ये सॉफ्टवेयर है। जी हाँ, इस सॉफ्टवेयर का नाम है Handbrake. ये बिल्कुल फ्री है और ये आप डाउनलोड कर सकते हैं handbrake dot F R website से। डिस्क्रिप्शन में मैंने इस वेबसाइट की लिंक दी है। अब जब इस वेबसाइट से इसे आप डाउनलोड करोगे, इंस्टॉल करोगे, तो बहुत ही सिंपल तरीके से आप अपनी फाइल यहाँ पे अटैच करोगे और कॉम्प्रेस करोगे। इसके बारे में अगर डिटेल में जानना है कि भाई इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है, तो इसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप चेक कर सकते हैं या ऊपर आई बटन पे भी मैं लिंक छोड़ दूंगा, वहाँ से आप उसे पकड़ सकते हैं, आई मीन टू से उस वीडियो को देख सकते हैं। तो ये पहला सॉफ्टवेयर जो कि आपके कंप्यूटर में ज़रूर होना चाहिए वीडियो कॉम्प्रेस करने के लिए। अब बढ़ते हैं दूसरे सॉफ्टवेयर की तरफ। अब दूसरा सॉफ्टवेयर है हमारा इमेजेस से रिलेटेड, मतलब आपको इमेजेस पे अगर काम करना है, इमेजेस को एडिटिंग करना है, इमेजेस को ट्रांसपेरेंट बनाना है, तो भाई आपके पास फोटोशॉप नहीं है या फिर आपको कुछ ग्राफिक्स क्रिएट करना है तो आपके पास कोरल ड्रॉ नहीं है, तो ऐसा एक सॉफ्टवेयर है जो कि फ्री में आपके कंप्यूटर में हो सकता है और उसके जरिए आप इमेजेस एडिट कर सकते हैं। Gimp नाम का सॉफ्टवेयर है। ये सॉफ्टवेयर जो है आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं Gimp डॉट ओ आर जी इस वेबसाइट से। इसे डाउनलोड और इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने इंटरफेस में आपको दिखा रहा हूँ कुछ इस तरह से रहेगा और इसमें बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। इमेजेस के बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं, आप इमेजेस का कलर चेंज कर सकते हैं, आप इसमें फिल्टर ऐड कर सकते हैं और ये बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। मैं अभी सारी चीज़ें तो एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये सॉफ्टवेयर फ्री है ये मैं आपको बता रहा हूँ और अभी के अभी आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं विंडोज़ के लिए और इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ये ज़रूर चेक कीजिएगा। अब बढ़ते हैं हमारे तीसरे सॉफ्टवेयर की तरफ। अब तीसरा सॉफ्टवेयर है Greenshot. जी हाँ दोस्तों, अच्छा स्क्रीनशॉट लेने के लिए Greenshot सॉफ्टवेयर का आप इस्तेमाल कर सकते हो और ये भी बिल्कुल फ्री है। Get green shot dot O R G नाम की वेबसाइट है जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट की ऑलरेडी लिंक मैंने दे दी है।
तो वहाँ से आप क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लो और इससे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आप बोलोगे यार वैसे तो हम विंडोज़ के स्निप टूल को यूज़ कर रहे हैं, उससे भी तो स्क्रीनशॉट आता है, लेकिन ये थोड़ा सा एडवांस चीज़ें आपको देता है यहाँ पे। तो इसमें आपको अलग अलग एनोटेशंस वगैरह ऐड करने के लिए ऑप्शन है, स्क्रीनशॉट में अलग अलग मार्किंग करने के लिए ऑप्शन है, और ये थोड़ा सा प्रोफेशनल लेवल का स्क्रीनशॉट आपको अवेलेबल करके देता है। तो एक बार Greenshot को ज़रूर चेक कीजिए स्क्रीनशॉट लेने के लिए। ये तीसरा सॉफ्टवेयर था। अब बढ़ते चौथे सॉफ्टवेयर की तरफ। अब चौथा सॉफ्टवेयर जो मैं बता रहा हूँ वो है अगर आप किसी के भी स्क्रीन को आपके कंप्यूटर पे देखना चाहते हैं, यानी कि आप किसी को ऑनलाइन हेल्प प्रोवाइड करना चाहते हैं। जैसे हम लोग अगर टेक्निकली किसी को सपोर्ट देना चाहते हैं, जैसे हम हमारे कोर्सेस हमारे लर्नमोप्रो डॉट कॉम पे अपलोड करते हैं और वहाँ पे टेक्निकली अगर किसी स्टूडेंट को इशू आता है कि भाई सर ये ये टॉपिक हमें क्लियर नहीं हो रहा है या फिर हमारा ये वीडियो नहीं चल रहा है आपकी वेबसाइट के ऊपर, तो उस टाइम पर हम उसको ऑनलाइन सपोर्ट देते हैं एक सॉफ्टवेयर की मदद से जिसका नाम है anydesk, जो हर किसी के कंप्यूटर में होना चाहिए। मैं रिकमेंड करता हूँ और ये बिल्कुल फ्री है, जिससे आप उसकी स्क्रीन, मतलब अगर आपने ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लिया है और सामने वाले ने भी ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लिया है तो आप उसकी स्क्रीन को डायरेक्ट एक्सेस कर सकते हैं। बस आपको वहाँ पे एक आईडी मिल जाता है, वो आईडी इंटर कीजिए और आप उसे रिक्वेस्ट भेजिए सामने वाले को। उसका भी कंप्यूटर चालू है, anydesk चालू है, तो उसे एक रिक्वेस्ट जाएगा, वो एक्सेप्ट करेगा, तो उसकी स्क्रीन पूरी की पूरी आप देख सकते हैं। साथ ही में आप उसे गाइड भी कर सकते हैं, आप यहाँ से उसकी स्क्रीन को ऑपरेट भी कर सकते हैं। वो anydesk सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में ज़रूर इंस्टॉल होना चाहिए। दो तीन एम बी का सॉफ्टवेयर है, डाउनलोड करके आप इंस्टॉल करके ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और anydesk का मोबाइल वर्जन भी आता है, यानी कि मोबाइल ऐप भी है, तो मोबाइल की स्क्रीन भी आप एक्सेस कर सकते हैं डायरेक्टली, मतलब कंप्यूटर टू मोबाइल भी डायरेक्टली विजिबल होता है। और इसके अलावा आप TeamViewer भी यूज़ कर सकते हैं, मतलब anydesk के अलावा TeamViewer भी रिमोट के लिए यूज़ होता है। तो TeamViewer और anydesk इनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। ये कैसे इस्तेमाल करना है इसके लिए ऑलरेडी मैंने सेपरेट सेपरेट वीडियो बनाया, TeamViewer का भी बनाया, तो डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक आपको मिल जाएगा। सो ये था हमारा चौथा सॉफ्टवेयर। अब फाइनल सॉफ्टवेयर के बारे में हम जानने वाले हैं, वो है एक वीडियो एडिटर। जी हाँ, अगर आप एक वीडियो बना लेते हो, मेरी तरह एक वीडियो क्रिएटर हो और आपको उस वीडियो को अभी एडिट करना है, लेकिन आपके पास पेड वीडियो एडिटर नहीं है, जैसे मैं तो वंडरशेयर फिल्मोरा यूज़ करता हूँ, लेकिन आपके पास नहीं है, तो आप Openshot वीडियो एडिटर इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो वीडियो एडिटर है इसके अंदर आप आसानी से वीडियो एडिट कर सकते हैं। इसमें बहुत ही सिंपल तरीके से वीडियो को स्प्लिट करना ऑप्शन दिया है, वीडियो के ऑडियो को आप डिटैच कर सकते हैं, म्यूट कर सकते हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं। ऑडियो के साथ काम करना, वीडियो के साथ काम करना वहाँ पे दिए, अलग अलग टेक्स्ट भी आप ऐड कर सकते हैं वीडियो में। एक फ्री सॉफ्टवेयर में बहुत सारी चीज़ें एक साथ यहाँ पे आपको मिलती है Openshot वीडियो एडिटर के अंदर। हाँ, इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाया है जिसमें मैंने ये वीडियो एडिटर डिटेल में कैसे इस्तेमाल करना है वो बताया। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो उसको भी चेक कीजिए, सबकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दे रहा हूँ दोस्तों। और इसके साथ साथ एक बोनस सॉफ्टवेयर मैं अभी आपको बताने वाला हूँ।
वो बोनस सॉफ्टवेयर ये है कि आप आपके कंप्यूटर के अंदर की जो फाइल्स है उन्हें आप लॉक करना चाहते हैं, राइट। तो उसके लिए आपको एक फोल्डर लॉकर की ज़रूरत होती है और वो है Anvi folder locker, A N V I, Anvi folder locker. वैसे तो अनवी मेरी बेटी का भी नाम है, लेकिन ये मैंने बनाया हुआ सॉफ्टवेयर नहीं, ये पहले से बना हुआ था जो मैं बता रहा हूँ आपको। लेकिन ये Anvi folder locker software एक बेस्ट सॉफ्टवेयर है जिसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है, एकदम स्टार्टिंग में बनाया था अपने कंप्लीट टेक्नोलॉजी चैनल पे, तो उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ कि इस फोल्डर लॉकर की मदद से आप अपनी फाइल को सिक्योर कैसे रख सकते हैं, क्योंकि आजकल हम ऑनलाइन काम कर रहे हैं तो सारी चीज़ें हमारी ऑनलाइन होती है और ऐसे में सिक्योरिटी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। सो Anvi folder locker को इस्तेमाल कीजिए, वहाँ पे प्रोटेक्ट कीजिए फाइल्स को, that's it. तो ये थी फ्री सॉफ्टवेयर की लिस्ट। डेफिनेटली आपको ये पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर करना। साथ ही में मेरे जितने भी चैनल है उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में, मेरी वेबसाइट Learn Pro dot com, जहाँ पे I S O Certificate के साथ आप घर बैठे बैठे कंप्यूटर हार्डवेयर और ढेर सारी चीज़ें सीख सकते हैं। एक बार चेक कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। तो मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, सीखते रहना, सिखाते रहना। Bye bye.